Candlestick pattern को यूज कर कर काफी लोग पैसे बना रहे हैं, बट अगर आपके लिए Candlestick Pattern वर्क नहीं कर रहे तो आप ये दो मिस्टेक कर रहे होंगे। सबसे पहली बात, जो गलत टाइमिंग के ऊपर ट्रेड लेना। डाउन ट्रेंड के बाद यहाँ पर हैमर पैटर्न बना है, ये दिखाता है कि आप चार्ट ऊपर जा सकता है, बट देखो यहाँ पर चार्ट सस्टेन नहीं कर पाया, उसके बाद जो नीचे गिर गया। क्यों? Because यहाँ पर अगर आपने पीछे देखा होता तो यहाँ पर जो पिछला सपोर्ट है दो कैंडल का, वो जो बाद में आपके लिए रेजिस्टेंस की तरह काम करने लगता है। तो यहाँ पर मैं इसे रफली आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ, उसके बाद चार्ट नीचे गिर गया। तो गाइज हमेशा याद रखना, आपको अगर पैटर्न भी दिखे तो भी आपको जो देखना है कि आगे सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस तो नहीं है। दूसरी मिस्टेक आप ये करते हो, आप जो देखो पैटर्न आपको अगर दिख जाता है हैंगिंग मैन पैटर्न है तो ये टॉप में बनता है, उसके बाद चार्ट नीचे जाता है, बट चार्ट ऊपर चला गया। क्यों? Because पहली बात तो ये जो एग्जैक्ट टॉप अप ट्रेंड नहीं है, एंड उसके बाद गाइस टॉप पहचाने कैसे, तो सिंपली यहाँ पर आप जो टॉप पे देख सकते हो बियरिश एनगल्फिंग पैटर्न पहली बात तो बना है, एंड ये टॉप पे बना है ऐसा नहीं कि उसके बाद चार्ट नीचे भी गिर गया। टॉप में क्यों बना है? Because ये जो पिछले टॉप के पास आ चुका है और यहाँ पर एक जो रिजेक्शन भी है, तो rejection plus bearish engulfing pattern भी बना है, तो ये कंफर्म था कि चार्ट नीचे जा सकता है।